स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 prediction में। गाइस आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो सेकंड T20I का मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में। आप लोगों को बताता चलूँ, पहला मुकाबला 200 का यहाँ पे रन बनाई थी इंडिया की टीम, लेकिन उसको भी चेज करवा दी थी, मतलब ऑस्ट्रेलिया की टीम ने जीत लिया था गाइस। और कह सकते हो अभी चार गेंदें बाकी थी तभी मतलब 200 प्लस का आंकड़ा यहाँ पे चेज कर गई थी, बहुत बड़ी जीत थी ऑस्ट्रेलिया के लिए। तो ऐसे में अब इंडिया टीम की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है, क्या कुछ माइंडसेट के साथ यहाँ पे फील्ड में उतर सकती है, वीडियो में फुल डिस्कस किया जाएगा। तो विदाउट वेस्टिंग your time हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले बताना चाहूँगा, देखिए दोस्तों ये मेरी टेलीग्राम का चैनल है, प्लीज़ वीडियो को स्किप मत कीजिए, थोड़ी सी मेरी बात सुनिए। आप लोग इससे यहाँ जरूर ज्वाइन हो जाना, क्योंकि वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में जाइएगा, लिंक होगा, लिंक के थ्रू यहाँ पे आ सकते हो। बाय the way किसी रीजन से लिंक वर्क नहीं करता है तो क्रिक टू फाइव एट जीरो भी लिखकर आप लोग मुझको जरूर सर्च करके यहाँ पे ज्वाइन हो सकते हो। यहाँ जुड़ने के गाइस बहुत सारे बेनिफिट मिल जाएंगे आप लोगों को, आर्टिकल वगैरह जो कि क्रिकेट से रिलेटेड या फिर किसी भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड होता है मैं यहाँ पे बता देता हूँ। बाकी टॉस के बाद फाइनल टीम, अपडेटेड टीम यहीं पे मैं आप लोगों को दे पाता हूँ, तो आप लोग यहाँ पे जरूर ज्वाइन हो जाना। बाकी सब्सक्राइबर देखकर प्लीज मुझको जज मत करना गाइस, यहाँ पे कभी एक लाख भी सब्सक्राइबर हुआ करते थे, जो कि ठंडी में जब बिग बैश लीग चल रहा था तो dream11 की तरफ से कुछ स्ट्राइक इशू की वजह से डिलीट कर दिया गया था चैनल। तो ये मेरा नया चैनल है, बाकी आप लोग यहाँ पे ज़रूर ज्वाइन हो जाना। तो होप कि आप लोग ज्वाइन हो जाओगे और कम से कम चार पांच मुकाबले मेरी टीम से खेलिए, आप लोगों को अच्छा लगेगा तो आगे कंटिन्यू करना, वरना तो आप बिल्कुल छोड़ के जा ही सकते हो। बाकी दोस्तों बताता चलूँ अपने बारे में, लगभग छः सालों से मैं dream11 खेलता हूँ, इससे पहले भी मेरा एक लाख के समथिंग वाला एक चैनल था। तो चलिए दोस्तों आप लोग यहाँ पे जरूर आ जाना, मैंने बता ही दिया किस तरह से आ सकते हो। अगर लिंक काम नहीं करता है तो क्रिक टू फाइव एट जीरो भी लिखकर यहाँ पे सर्च कर लेना। बाकी पिन मैसेज सबसे पहले देखना, छः जून का मैसेज होगा तो आप लोग सही जगह पे आए हो। तो यहाँ पे से वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूँ। सेकंड T20I का मुकाबला तेईस सितंबर को सात बजे शाम को अपने भारत टाइम अनुसार खेला जाएगा। यहाँ पे वेन्यू चेंज हो चुका है, विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन जामठा नागपुर में ये मुकाबला आप लोगों को होता हुआ दिख जाएगा। पिच रिपोर्ट दोस्तों क्या कहती है, यहाँ पे देखोगे तो बहुत ही लंबा चौड़ा आप लोगों को पिच रिपोर्ट देखने को मिल रहा होगा, जो कि मैंने गूगल से निकाला है, लेकिन आप लोगों को मैं ईजी वे में और आसानी से समझाने की कोशिश करूंगा। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए फ्रेश विकेट रहने वाली है, जो टीम यहाँ पे फर्स्ट बैट करेगी वो बैटिंग करने में काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करेगी। और जैसे जैसे मैच आगे बढ़ेगा, मतलब कि जैसे मतलब फर्स्ट इनिंग बहुत ही अच्छा यहाँ पे टीम चाहेगी स्कोर बनाए, तो ऐसे में 180, 190 या तो फिर से 200 का आंकड़ा भी आप लोगों को देखने को मिल सकता है। लेकिन जैसे यहाँ पे सेकेंड इनिंग गाइस स्टार्ट होगी ना, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मतलब बैट्समैन स्ट्रगल करते हुए दिख सकते हैं। मतलब कि ये कह सकते हो जो टीम सेकेंड इनिंग में बॉलिंग करेगी उसके बॉलर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, बस इतना आप लोग समझ लो। हेड टू हेड में देखते हैं तो 24 मुकाबले दोनों टीमों ने आज तक खेले हैं। इंडिया की टीम ने 13, वहीं ऑस्ट्रेलिया की टीम ने 10 मुकाबले को वोन किया है, एक मुकाबला यहाँ पे नो रिजल्ट रहा है। बात करते हैं यहाँ पे जब जब T20I international होता है इस ग्राउंड पे तो क्या कुछ होता है, तो देखिएगा 12 मुकाबले टोटल खेले जा चुके हैं। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने गाइस 9 मुकाबले को वोन किया, वहीं बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने महज तीन ही मुकाबले वोन कर पाई है। तो मतलब कह सकते हो हर तीसरा मुकाबला यहाँ पे मतलब बैटिंग से फर्स्ट करने वाली टीम ही वॉन करती है। बैटिंग फर्स्ट करना यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आसान होता है गाइज, यहाँ पे इन कंपेयर ऑफ चेज करना। तो इसी वजह से कह रहा हूँ जो टीम पहले बैटिंग करेगी उसके बैट्समैन इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और जो टीम मतलब पहले बैटिंग करेगी उसके बॉलर इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। मतलब चे, चेजिंग करने वाली टीम के बैट्समैन आप मत लेना, ऐसे में उनके डेथ के बॉलर ले सकते हो। अभी मैं आप लोगों को अच्छे से बताऊंगा, जब dream11 पे चलूंगा तो ऐसे बताऊंगा तो आप लोगों का बाउंस कर जाएगा। यहाँ पे एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर देखिए एक सौ इक्यावन रन है, हाईएस्ट स्कोर जो कि खुद इंडिया की टीम ने दो सौ पंद्रह रन पांच विकेट के नुकसान पे बनाया था। लोएस्ट स्कोर भी भारत के ही टीम का है जो कि मात्र उनासी रन बना के ऑल आउट हो गई थी। स्कोरिंग पैटर्न पे नजर डालते हैं तो एक सौ पचास से कम सात बार स्कोर बना, एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में एक बार स्कोर बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में तीन बार स्कोर बनाया और एक सौ नब्बे से ज़्यादा यहाँ पे एक बार स्कोर बनाया। तो ऐसे में अगर सबसे ज़्यादा जो स्कोरिंग बन रहा है गाइस वो बन रहा है एक सौ पचास से कम और उसके बाद बना है एक सौ पचास से एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में। तो ऐसे में आप लोग इतना मान के चल सकते हो, मुझे जहां तक लगता है एक सौ साठ से यहाँ पे एक सौ अस्सी के समथिंग टोटल बनना चाहिए, ठीक है। बाकी आप लोग अपनी ओपिनियन बता सकते हो, मुझे जहां तक लगता है स्कोरिंग पैटर्न के अनुसार। बात करते हैं इंडियन टीम की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। पिछला मुकाबला हार के आ रही है तो यहाँ देखिएगा रोहित शर्मा टीम के कैप्टन, इनके साथ ओपनिंग करने आएंगे केएल राहुल। अब देखिए रोहित शर्मा भाई सिर्फ कह सकते हो मतलब नाम पे ही खिलाड़ी क्या अपनी टीम में खेलता है। अब देखिए चल नहीं रहे। एशिया कप में भी अगर एक ही पारी मुझको याद आ रही है जहां पे कि इन्होंने मतलब 50 प्लस का स्कोर किया था, आई थिंक वह मुकाबला श्रीलंका से था। बाकी सारी फ्लॉप पारियां थी एशिया कप में भी इनकी। और केएल राहुल तो पूरा फ्लॉप थे एशिया कप में, अगर आखिरी मुकाबला अफगानिस्तान वाला छोड़ दिया जाए जहां की विराट कोहली ने शतक मारा था और उसी सेम मैच में केएल राहुल कैप्टन थे और कैप्टन इंडियन टीम के भी थे, रोहित शर्मा बाहर रेस्ट कर रहे थे और इन्होंने मतलब फिफ्टी प्लस की पारी खेली थी। यहाँ पे जब एक ओपनर चलता है तो एक नहीं चलता, यही बहुत बड़ी समस्या है भारत के लिए। विराट कोहली की बात करते हैं तो अभी देखिए बहुत लोग कह रहे थे फॉर्म में आ गए हैं, तो अब क्या मालूम ये फॉर्म में आए भी हैं कि नहीं आए हैं। एक सौ बाईस की पारी खेलने के बाद दो पे यहाँ पे निपट चुके थे। आई थिंक दोस्तों फॉर्म में आ गए हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, मैं तो चाहूँगा फॉर्म में आ जाए क्योंकि आ, कह सकते हो वर्ल्ड कप आने में बहुत कम ही टाइम बाकी है। अगले ही महीने अक्टूबर से वर्ल्ड कप स्टार्ट हो रहा है, तो ऐसे में विराट कोहली का फॉर्म काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बात करते हैं सूर्य कुमार यादव की छियालीस रनों के स्कोर इन्होंने किया था, बाकी ये मोस्ट ऑफ द मैच में रन बनाकर दे ही देते हैं। हार्दिक पांड्या के इकहत्तर रन, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये इकहत्तर रन थे। अक्षर पटेल के गाइस तीन विकेट, छह रन प्लस बॉलिंग से तीन विकेट, ये भी बहुत ही कह सकते हो इंपॉर्टेंट तीन विकेट थे, फिर भी इंडियन टीम को नहीं जिता पाए थे। अब किसकी वजह से इंडियन टीम हारी थी, बहुत सारे लोग भुवनेश्वर को ब्लेम कर रहे हैं। बाकी देखते हैं दिनेश कार्तिक के छह रन थे, बाकी इतना नीचे आई थिंक दिनेश कार्तिक को नहीं खिलाना चाहिए था मुझे जहां तक लगता है। भुवनेश्वर कुमार को एक भी विकेट नहीं मिला था, हर्षल पटेल को भी विकेट नहीं मिला था, उमेश यादव को दो विकेट मिला था, लेकिन बहुत ही महंगे ये साबित हो रहे थे। यूजी चहल को गाइस एक विकेट मिला था और वो विकेट मिलते मिलते बहुत देर हो चुकी थी। बात करते हैं भारत की तरफ से क्या कुछ ओपनिंग और डेथ कॉम्बिनेशन होता है बॉलिंग का, तो भुवनेश्वर कुमार के साथ उमेश यादव को मान सकते हो। देश में भुवनेश्वर कुमार आए थे और हर्षल पटेल आए थे और दोनों लगभग ग्यारह बारह की इकोनॉमी से रन तोड़ा रहे थे।
बॉलिंग इन्फॉर्मेशन यहाँ से देखते हैं जो कि अच्छी खासी ओवर डाल सकते हैं, तो भुवनेश्वर कुमार को मान सकते हो, अक्षर पटेल, यूजी चहल, हर्षल पटेल। अब उमेश यादव ने दो ओवर फेंका था और इनका जो दो ओवर काटा था वो हार्दिक पांड्या ने यहाँ पे डाला था। बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया टीम की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है, तो कह सकते हो अपने प्रमुख बैट्समैन के बिना अभी मुकाबले खेल रही है, मतलब डेविड वार्नर टीम में नहीं है तो इस तरह का परफॉर्मेंस दे रही है। एरन फिंच बाईस रनों का स्कोर किया था, इनके पैड पे गेंद मार दीजिए, स्विंग करके अंदर लाइए, ये आउट हो जाएंगे। एक बहुत सा सिंपल सा फॉर्मूला है, सभी टीम को मालूम है। लेकिन इनके साथ के जो साथी आए थे कैमरन ग्रीन इकसठ रनों की पारी खेली थी गाइस, और डेविड वार्नर की कहीं ना कहीं कमी खलने ही नहीं दिए थे ये। बॉलिंग से एक विकेट भी इनको मिला था। बाकी स्टीवन स्मिथ पैंतीस रनों का स्कोर किए थे। आप लोगों को एंकर का रोल अदा करते हुए दिख सकते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं टी ट्वेंटी के लिहाज से ये खिलाड़ी नहीं है, लेकिन जब ये छोर पे खड़े रहते हैं तो बहुत सारे टीम का दिल धक धुक करता है, क्योंकि अगर ये खड़े हैं तो कहीं ना कहीं मुकाबला पलट सकते हैं। ग्लेन मैक्सवेल देखिए अभी एक रन के पारी बैटिंग से कर पाए थे, बाकी बॉलिंग से विकेटलेस गए थे। जॉस इंग्लिस जो कि नीचे खेलने आए थे, सत्रह रनों का स्कोर इन्होंने किया था। बाकी टिम डेविड सिंगापुर के खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया की नागरिकता ले चुके हैं, जैसे कि मैंने अपने हर वीडियो में कहता हूँ। अट्ठारह रनों का स्कोर इन्होंने किया था। गाइस फिर से मैथ्यू वेड आ गए थे। वर्ल्ड कप याद आ रहा है, शाहीन शाह अफरीदी वाला, मैथ्यू वेड आ गए थे। अब सामने भुवनेश्वर कुमार थे, पैंतालीस रन ऐसे बनाए थे कि मैच ही निकाल के लेकर चले गए। पैट कमिंस को विकेट नहीं मिला था, वही जॉस हेजलवुड दो विकेट निकाले थे, नैथन एलिस को गाइस तीन विकेट मिला था, वहीं एडम जंपा को भी विकेट नहीं मिला था। बात करते हैं इनके तरफ से ओपनिंग डेथ कॉम्बिनेशन क्या होता है, तो जॉस हेजलवुड के साथ पैट कमिंस को मान सकते हो। डेथ में Josh Hazlewood, Pat Cummins, Nathan Ellis को आप लोग मान के चल सकते हो। बॉलिंग इन्फॉर्मेशन देख लीजिए तो जॉस हेजलवुड यहाँ से Pat Cummins, Adam Zampa, Nathan Ellis ने चार चार ओवर की बॉलिंग की थी और कैमरून ग्रीन ने तीन ओवर फेंका था, वही जो इनका एक ओवर कटा था वो ग्लेन मैक्सवेल ने बॉलिंग की थी। बाकी इंडिया के ओवरऑल सारे खिलाड़ियों का यहाँ पे रिकॉर्ड है। I don't know Bumrah क्यों नहीं खेलता, अगर कुछ इंजरी वगैरह है तो अब तो अलग बात है, लेकिन अगर ठीक है तो इनको खेलना चाहिए। अंठावन मुकाबले में उनहत्तर विकेट इनके नाम है। बाकी यहाँ से देखिए दीपक चहर का भी एक ऑप्शन है, इक्कीस मुकाबले में छब्बीस विकेट इनके नाम है। लेकिन मैं आप लोगों से जैसे कि पहले वीडियो में बताया था, इंडियन टीम उन्हीं खिलाड़ियों पे ज़्यादा फोकस कर रही है जो कि टी ट्वेंटी स्क्वाड के लिए मतलब नाम सिलेक्ट हुआ है। तो यहाँ से ओवरऑल सारे खिलाड़ियों को आप लोग देख सकते हो। बाकी Mohammed Shami I think Covid वगैरह से बाहर हो चुके हैं, अब क्या बात है ऊपर वाला जाने। यहाँ से और देखो ऑस्ट्रेलिया के ओवरऑल सारे खिलाड़ियों का मैंने रिकॉर्ड मेंशन किया है, आप लोग देखना चाहो तो यहाँ से बिल्कुल देख सकते हो। बाकी देखो नेथन एलिस का रिकॉर्ड भी अच्छा था, पहले ही से तीन मुकाबले में नौ विकेट निकाले हुए थे, अब चार मुकाबले में बारह विकेट आप लोग मान सकते हो। कैमरन ग्रीन का रिकॉर्ड आप लोग यहाँ से देख सकते हो। बाकी ओवरऑल सारे खिलाड़ियों को यहाँ से मैंने रिकॉर्ड वगैरह मेंशन किया है। आइए देखते हैं dream11 पे हमारी क्या कुछ टीम बनकर रेडी हो रही है। दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर ऑप्शन से। उससे पहले कहूंगा कि आप लोग अगर वीडियो देख कर आ रहे हो तो समझने में काफ़ी आसानी होगा, नहीं तो देखो टीम कॉपी पेस्ट करोगे तो कभी भी फैंटेसी में जीत नहीं पाओगे। आप टीम कॉपी पेस्ट करोगे तो मतलब जब मैं जीतूंगा तो आप जीतोगे और मैं हार जाऊंगा तो आप भी हार जाओगे, सिंपल सा फिर ये फॉर्मूला हो जाएगा। तो टीम कॉपी पेस्ट करने से बेस्ट है कि आप लोग सीखो कि मैं बता क्या रहा हूँ, ठीक है। बाकी देखो वीडियो देख कर आए हो तो अच्छे से समझ में आएगा, किसी खिलाड़ी को टीम में रख रहा हूँ तो किन वजहों से रख रहा हूँ, ड्रॉप भी कर रहा हूँ तो किन वजहों से कर रहा हूँ। तो फिलहाल मैंने मैथ्यू वेड को विकेट कीपर ऑप्शन में यहाँ पे सिलेक्ट किया, बाकी सारे ही विकेट कीपर नीचे ही खेलने आएंगे, तीनों जॉस इंग्लिस और दिनेश कार्तिक।
अब ऐसे में आप ये कर सकते हो, जिसकी team फर्स्ट बैटिंग करेगी आप अपनी team में उसको प्रेफर कर सकते हो। अगर बैटिंग डाउन के वजह के नजरिए से देखा जाए तो जॉस इंग्लिश थोड़ा ऊपर आ सकते हैं, लेकिन ऊपरी भी आने का मतलब है कि पांच नंबर पर कम से कम आ सकते हैं। फिलहाल मैथ्यू वेड विकेट कीपिंग कर रहे हैं, तो इस वजह से मैंने अपनी team में ट्राई किया। अगर इंडिया की team फर्स्ट बैट करती है तो दिनेश कार्तिक को भी ट्राई कर सकता हूं। बात करते हैं देखिए बैटिंग सेक्शन से, तो फिलहाल के लिए सूर्य कुमार यादव, लोकेश राहुल, विराट कोहली, रोहित शर्मा को team में ट्राई किया है। लेकिन अगर इंडिया की team अगर फर्स्ट बैट करेगी तब इन चारों को चारों को ले जाऊंगा। अगर इंडिया की team सेकंड बैटिंग करेगी तो हो सकता है मैं सूर्य कुमार यादव को ड्रॉप करके रिस्क लूँ, ठीक है। ये बहुत हद तक दोस्तों मुकाबला टॉस पे निर्भर करने वाला है, because आप लोगों को मालूम है दोनों team सेम स्ट्रेंथ की है, मजबूत team है। ऐसा नहीं है कि एक team कमजोर एक team मजबूत है तो सात चार का कॉम्बिनेशन बना दिया जाए, तो ये टॉस पे काफ़ी हद तक गेम निर्भर करने वाला है। यहाँ से देखिए ऑलराउंडर सेक्शन से हार्दिक पांड्या, सी ग्रीन, अक्षर पटेल को ट्राई किया। ग्लेन मैक्सवेल का एक बहुत ही लाजवाब ऑप्शन है, टू डाउन खेलेंगे, प्लस पार्ट टाइम एक आध ओवर, एक से दो ओवर मान के चल सकते हो। चार ओवर नहीं फेंकेंगे, चार ओवर तो हार्दिक पांड्या भी नहीं फेंकेंगे, तो ग्लेन मैक्सवेल के एक से दो ओवर मान के चल सकते हो। और बैटिंग से इनके बारे में बताने की आवश्यकता पड़नी नहीं चाहिए। फिलहाल के लिए तीन ही ऑलराउंडर को मैंने ट्राई किया। बात करते हैं देखिए बॉलिंग सेक्शन से, तो यहाँ से जॉस हेजलवुड और यहाँ से फिर नीचे से हर्षल पटेल, पैट कमिंस को मैंने team में ट्राई किया है। अगर देखिए फिर से ये होता है कि ऑस्ट्रेलिया की team बॉलिंग करती है तो यहाँ से हर्षल पटेल को हटा के पैट कमिंस और यहाँ से नेथन एलिस को मैं ट्राई करूंगा। लेकिन इंडिया की team फर्स्ट बॉलिंग करती है तो अगर भुवनेश्वर कुमार और हर्षल पटेल को मैं अपनी team में ज़रूर लूंगा, कहीं ना कहीं से किसी ना किसी खिलाड़ी को ड्रॉप करके। तो इसी वजह से कह रहा हूँ काफ़ी हद तक यह मुकाबला आप लोगों को टॉस के ऊपर भी निर्भर करने वाला है। फिलहाल के लिए team देख लीजिए, हार्दिक पांड्या कैप्टन है, वाइस कैप्टन सी ग्रीन है। आप ऐसा भी कर सकते हो, ग्रीन को कैप्टन वाइस कैप्टन हार्दिक को कर सकते हो, because green तीन ओवर का बॉलिंग किए थे और ओपनिंग करना आएंगे और हार्दिक पांड्या लगभग पांच नंबर पे खेलने आएंगे और बॉलिंग दो ओवर के कर दिए थे वैसे, लेकिन चार ओवर आप लोग नहीं मानना किसी भी ऑलराउंडर। हाँ, अक्षर पटेल के चार ओवर मान सकते हो, लेकिन ग्रीन और हार्दिक पांड्या और मैक्सवेल के चार ओवर नहीं मान के चलना है, मुझे नहीं लगता चार ओवर बॉलिंग करेंगे। बाकी फिलहाल के लिए अगर team की बात किया जाए तो किसी इस प्रकार की team बनकर रेडी हो रही है, जहां की captain Green, vice captain Hardik Pandya, कुछ ये खिलाड़ी मेरी team में रहने वाले हैं। लेकिन मैंने जैसे आप लोगों से कहा है कि अभी टॉस के बाद इसमें काफ़ी कुछ चेंजेस हो सकता है, तो ऐसे में टेलीग्राम से जुड़ना आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में जाइए, लिंक होगा, लिंक के थ्रू आ सकते हो। बाय the way किसी रीजन से लिंक वर्क नहीं करता है तो क्रिक टू फाइव एट जीरो भी लिखकर आप लोग मुझको सर्च कर सकते हो। बाकी दोस्तों छः सालों से लगभग dream11 खेलता हूँ। इससे पहले भी चैनल था जहाँ की वन लाख के समथिंग सब्सक्राइबर थे, जो कि कुछ इशू की वजह से डिलीट कर दिया गया। तो होप आप लोग बात समझोगे और इस नए चैनल पर भी उतना आप लोग सब्सक्राइबर जरूर करवा दोगे। चार पाँच मुकाबले खेल कर देखो, अच्छा लगे तो आगे कंटिन्यू करना है, वरना आप लोग बिल्कुल स्किप करके जा सकते हो। तो बाकी वीडियो को लाइक करना, जो लोग चैनल पर नए होंगे प्लीज सब्सक्राइब कर कॉल नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।